Namaskar Doston. दोस्तों, महाराष्ट्र की राजनीति में उथल-पुथल मची है। महाराष्ट्र में जिस तरह से अजीत पवार और भारतीय जनता पार्टी के रिश्तों में तलखियां आ गई हैं, उसके बाद से यह सवाल खड़ा हो गया है कि क्या अजीत पवार और भारतीय जनता पार्टी के रास्ते अलग हो सकते हैं। narendra modi की सरकार में अजीत पवार को जगह नहीं मिली, अजीत पवार के सांसद को मंत्री पद नहीं मिला। अजीत पवार ये चाहते थे कि कैबिनेट मंत्री का पद मिले, लेकिन राज्य मंत्री तक का पद नहीं मिला। और अब अजीत पवार नई संभावनाएं तलाशने लगे हैं। इस बीच जहां भारतीय जनता पार्टी के तमाम विधायकों ने अजीत पवार की भूमिका पर सवाल खड़े कर दिए, तो वहीं आरएसएस के महाराष्ट्र में बड़े नेता रतन शारदा ने भी अजीत पवार को साथ लेने पर भारतीय जनता पार्टी पर सवालिया निशान लगा दिए। यानी संघ भी ये पूछ रहा है कि आखिर अजीत पवार को साथ लेने की जरूरत क्या थी। दरअसल संघ और भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं का यह आकलन है कि अजीत पवार को साथ लेना महाराष्ट्र में भाजपा को नुकसान कर गया। अब जैसे अजीत पवार अलग थलग पड़ गए, अकेले पड़ गए, तो उनको साथ मिलने लगा उनके चाचा शरद पवार का। शरद पवार की पार्टी के नेता जितेंद्र आव्हाड ने भी अजीत पवार की वकालत कर दी है। तो शरद पवार के पौत्र रोहित पवार ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी अजीत पवार की वजह से नहीं बल्कि अपने अहंकार में चुनाव हार गई है। यानी शरद पवार की पार्टी का जो सॉफ्ट रुख अजीत पवार को लेकर दिख रहा है, उसके बाद यह सवाल बनता है दोस्तों कि क्या शरद पवार और अजीत पवार के रिश्ते सुधरने लगे हैं। जिस तरह से सुप्रिया सुले से अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार चुनाव हार गईं और उसके बाद अजीत पवार ने सुनेत्रा को राज्यसभा भेजा, उसके बाद यह सवाल और बड़ा हो गया है कि क्या अजीत पवार अब अपने रिश्तों को सुधारने की कोशिश में लगे हैं, क्योंकि हाल ही में अजीत पवार का एक बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने शरद पवार की तारीफ की थी और यह कहा था कि इतने वक्त तक उन्होंने पार्टी को बहुत अच्छे तरीके से चलाया है। तो दूसरा, अजीत पवार यह भी कह चुके हैं कि उनकी विचारधारा बीजेपी की विचारधारा से अलग है, वो एनडीए का हिस्सा जरूर है लेकिन हमारी विचारधारा एक नहीं है। अब इसमें एक पॉइंट और जुड़ता है, अजीत पवार महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी से 80 से 90 विधानसभा सीटें मांग रहे हैं, जो दे पाना बीजेपी के लिए मुमकिन नहीं है। ऐसे में इन तमाम घटनाओं को और तमाम बयानों को अगर आप जोड़ेंगे तो यह समझ में आता है कि महाराष्ट्र में खेला कभी भी हो सकता है। महाराष्ट्र में अजीत पवार कभी भी एनडीए से अलग हो सकते हैं और वो अपने चाचा अजीत पवार के साथ जा सकते हैं। यानी महाराष्ट्र में अगर अजीत पवार एनडीए से टूटे, एनडीए से अलग हुए, तो वो शरद पवार के खेमे में जाकर खड़े हो जाएंगे और तब शरद पवार, उद्धव ठाकरे, कांग्रेस और अजीत पवार, ये चारों नेता जब एक मंच पर होंगे, एक साथ होंगे, तो भारतीय जनता पार्टी के लिए महाराष्ट्र विधानसभा का चुनाव जीतना बेहद मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, खबरें तो यहां तक है कि महाराष्ट्र में बीजेपी देवेंद्र फडणवीस के चेहरे पर अकेले ही विधानसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है और इस वजह से भी अजीत पवार और एकनाथ शिंदे बेहद नाराज बताए जा रहे हैं। एकनाथ शिंदे के नेता हैं रत्नागिरी के विधायक और महाराष्ट्र की सरकार में उद्योग मंत्री उदय सामंत। उन्होंने तो सिंधुदुर्ग जिले के कई जगहों पर पोस्टर लगवा दिए हैं कि वक्त आने पर हिसाब भी लेंगे और जवाब भी देंगे। यानी महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी के लिए स्थितियां अनुकूल नहीं हैं। महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी बुरी तरीके से घिरी हुई है और वो लगातार अजीत पवार को इग्नोर कर रही है। और जिस तरह से अजीत पवार नजरअंदाज किए जा रहे हैं, जिस तरह से अजीत पवार की बात नहीं सुनी जा रही, उनको मंत्री पद तक केंद्र में नहीं मिल रहा है, तो आप ये समझ लीजिए कि महाराष्ट्र में आने वाले 10 से 15 दिन के भीतर कोई बड़ा खेल हो जाएगा। बड़ा खेल ऐसे होगा कि अजीत पवार हो सकता है कि एनडीए से अपनी राहें अलग कर लें और बीजेपी के बीजेपी के साथ को छोड़ दें, चाचा शरद पवार के साथ फिर से खड़े हो जाएं और फिर से महाराष्ट्र में राजनीतिक परिस्थितियां जो हैं वो बीजेपी के प्रतिकूल हो जाएं। और दोस्तों, इसी वजह से भारतीय जनता पार्टी को समझ नहीं आ रहा कि आखिर वो करे क्या। एक तरफ अजीत पवार नाराज हैं, दूसरी तरफ एकनाथ शिंदे आंखें दिखा रहे हैं और राज ठाकरे भी नाराज है। राज ठाकरे भी कह रहे हैं कि 20 से 22 सीटें विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए चाहिए और अभी तो रामदास अठावले ने अपनी बात नहीं रखी है। यानी महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी ने जितने प्रयोग किए थे वो लोकसभा चुनाव में पहले ही फेल हो गए और अब विधानसभा चुनाव से पहले भी तमाम मुश्किलों ने भारतीय जनता पार्टी को महाराष्ट्र के अंदर घेर लिया है। दोस्तों, ये खबर आप मेरे साथ ulta chasma uc पर देख रहे थे। मेरा नाम चंद्रकांत है।